महानुभावों, जिंदगी में कोई चीज राजी से मिलती है, कोई चीज नाराज होने के बाद मिलती है। लेकिन जो व्यक्ति नाराजगी से कोई वस्तु प्राप्त करता है, कोई वस्तु झगड़ के प्राप्त करता है, कोई वस्तु किसी के दिल को दुखाने के बाद प्राप्त करता है, उस वस्तु का मिलने का कोई आनंद नहीं होता। देने वाले के मन में भी रहता है कि कहीं ना कहीं इस व्यक्ति ने मेरे साथ में जबरदस्ती करके, मेरे साथ में छल करके, मेरे साथ में कपट करके, मेरे साथ में धोखा करके, मेरे साथ में अव्यवस्था करके इस वस्तु की प्राप्ति की है। और जो वस्तु राजी में मिलती है, देखिए दो तरह से होता है। एक होता है आप कहीं पर भोजन करने गए, लोग मना रहे हैं कि भाई एक रोटी और ले लो, एक रोटी और ले लो, एक रोटी और ले लो, और एक जगह पर होता है कि एक रोटी और देना। इसलिए मैं अक्सर एक बात कहता हूं, यदि आप कहीं पर भोजन करने जाएं, कहीं पर आप किसी के यहाँ मेहमान बनकर जाएं और आपको चार रोटी की भूख है, तो तीन के बाद कह देना जी अब मेरा पेट भर गया। तीन के बाद में कह देना कि मेरा पेट भर गया, तो चौथी भी आएगी, पांचवी भी आएगी और छठवीं भी प्रेम से आएगी। और आपने देखा कि वहां पर व्यवस्था चार रोटी की है और चार के बाद में आपने बोली रोटी लाओ, तो एक आ जाएगी। फिर का रोटी लाओ, तो फिर आदमी क्या करता है, डिब्बे को बजाते हुए निकालता है। इसका मतलब आप समझ जाओ कि अब इसके बाद में, तो कहने का तात्पर्य है जिंदगी में राजी और नाराजगी का बड़ा महत्व है। जो व्यक्ति राजी पूर्वक चलता है उसके जीवन में हमेशा समस्याओं का समाधान होता है, और जो व्यक्ति नाराजगी पूर्वक चलता है, आजकल हम लोग क्या करते हैं, छोटी-छोटी बातों पर उठ जाते हैं, छोटी-छोटी बातों पर नाराज हो जाते हैं, छोटी-छोटी बातों पर परेशान हो जाते हैं, छोटी-छोटी बातों पर समस्याओं में आ जाते हैं, छोटी-छोटी बातों पर दिक्कतों में आ जाते हैं, छोटी-छोटी बातों पर सोचने विचारने को मजबूर हुआ करते हैं। बंधुओं, विचार आपको यहां पर करना है कि क्या जीवन में जो हमारी समस्या है वो बहुत बड़ी है, आप इस बात का विचार करोगे तो आप पाओगे कि जिंदगी में आपकी जो समस्या है वह बड़ी नहीं है, बल्कि समस्या तो उस व्यक्ति की बड़ी है जो आपसे ज्यादा तकलीफ में है, लेकिन वह तो भी खुश है। जिसके पास में हाथ में पकड़ने को लकड़ी है, उस इंसान से पूछो कि आपको कोई दिक्कत तो नहीं है, तो वह व्यक्ति कहता नहीं मैं प्रसन्न हूं। मैंने पूछा क्यों प्रसन्न हो, तो बोले महाराज जी मैं हाथ की लकड़ी को लेकर चल तो पा रहा हूं, मेरे पड़ोस में एक वैसा व्यक्ति है जो बिल्कुल बेड पर है, वह चल ही नहीं पाता है। एक दिन मैं वहां से गुजर रहा था, मैंने उस बेड वाले व्यक्ति से कहा जो बेड पर लेटा था, मैंने कहा भाई आपको तकलीफ तो नहीं है? बोले महाराज जी शारीरिक तकलीफ है, मैं बेड पर लेटा हुआ हूं तो भी मैं प्रसन्न हूं। मैंने मन में सोचा बेड पर लेटा हुआ प्रसन्न है। बोले कम से कम महाराज जी मैं आपसे बात कर पा रहा हूं, लोगों को देख पा रहा हूं, मेरा पड़ोसी तो कोमा में है। विचार कर सकते हैं, कोमा में व्यक्ति है तो क्या उसकी स्थिति है, नहीं है, बराबर है। तो मैं आपको बता रहा हूं कि हमारे पास में जो चीज है उसको राजी पूर्वक ग्रहण करने का प्रयास करो। हमारे पास में जो वस्तु है उसको राजी पूर्वक, क्यों देखिए आपके पास में जो आपको मिल गया है ये भगवान की मेहरबानी है, आपकी किस्मत है। तो आपको जो मिला है वह आपकी किस्मत से मिला है। किस्मत से जो मिला है उसको और बढ़ाने का प्रयास करो, लेकिन राजी पूर्वक करो। ये मत करो कि मुझे ये पेन मिला, मुझे तो काला नहीं पीला चाहिए था। अरे भाई जब पीला आएगा जब आएगा, लेकिन जब तक पीला नहीं आ रहा जब तक काले का सुख तो भोग लो। आप विचार करिए, किसी को जलेबी खाना है और घर में लड्डू बन गए, और लड्डू बन के जब भोजन करने बैठा तो बन चुका है, और वह कहे नहीं मुझे तो जलेबी खाना है जी। तो जलेबी बनाना चालू भी करे आदमी तो दो घंटे लग जाएंगे, हो सकता है शाम को बने या हो सकता है कल बने। और समझदार आदमी क्या करेगा, वह लड्डू को खाएगा और लड्डू को खाने के बाद कहेगा जलेबी बन जाती तो और आनंद आता, तो हो सकता है शाम को जलेबी बन जाए। लो लड्डू का भी आनंद आ गया और जलेबी की पूर्ति भी हो गई। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, जो हमारी थाली में है, कहते हैं ना कि अपनी थाली का सामान किसी को नहीं दिखता, दूसरे का दूसरे का सब कुछ दिखता है। अरे भाई जो तुम्हारा है वह तुम्हारे पास में है, और जो तुम्हारा नहीं है वह कभी तुम्हारे पास में आ ही नहीं सकता। तो जिंदगी में हर काम प्रसन्नता से करो, हर काम राजी पूर्वक करो, हर काम नाराजगी से, नाराज नाराज में से नाक को हटा दो तो क्या बनता है, क्या बनता है? राज। और राज कौन करता है? राजा। भाई नाराजगी देखिए, जो नाराजगी करेगा वह फकीर बनेगा, और जो राजी रहेगा वो राज करेगा। क्यों? देखिए आप नाराज होंगे तो क्या होगा, वस्तु का स्वभाव आपको आ ही नहीं पाएगा, वस्तु का महत्व आपके जीवन में आ ही नहीं पाएगा, वस्तु की प्राप्ति क्या है वह आपके जीवन में आ ही नहीं पाएगी। बहुत सारे लोग होते हैं, जो अपने हाथ से लेना चाहते हैं, और बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो दूसरे के हाथ से लेना चाहते हैं। एक बार एक किराने की दुकान पर एक माँ और बेटी कुछ सामान खरीदने पहुंचे, और अक्सर जब दुकानों पर आप भी होते हैं, आजकल तो दुकानों में हर दुकान पर चॉकलेट आदि रखी रहती है कि भाई ग्राहक को पैसे कम पड़े तो सामान दे दो। तो वहां पर किराने की दुकान थी, चॉकलेट थे, बिस्कुट थे, अन्य सारी चीजें थी, बच्ची साथ में थी, और छोटे बच्चे जो होते हैं वो चॉकलेट टॉफी को देखकर, लॉलीपॉप को देखकर मन ललचाता है खाने के लिए। तो दुकानदार ने जब सामान तोला जो भी कर लिया, उसके बाद में दुकानदार ने क्या किया, एक चॉकलेट की बरनी को खोला, डिब्बे को खोला और बच्ची की तरफ बढ़ा दिया। बोले बच्चे चॉकलेट ले लो। उसने बोला नहीं मैं नहीं लूंगी। कई बच्चे ऐसे होते हैं जो माता पिता ने कहा रखा है बाहर लेना नहीं, बोले मैं नहीं लूंगी। वो बोले ले लो कोई बात नहीं, अंकल दे रहे हैं, मम्मी कुछ नहीं बोलेगी, ले लो। बोले बोले नहीं मैं नहीं लूंगी। इतने में मां बोली कोई बात नहीं, अंकल बोल रहे हैं तो ले ले। बोले नहीं नहीं मैं नहीं लूंगी। जब तीन बार उसने, दुकानदार ने कहा ले लो ले लो, तो उसने हाथ डालकर चॉकलेट नहीं निकाली। चौथी बार दुकान ने, दुकानदार ने क्या किया, चॉकलेट को हाथ से निकाला और उसकी जेबों में भर दिया। और जैसे ही बच्ची दुकान से बाहर निकली तो एक साथ में दो दो चॉकलेट बड़े खुश होकर नाच नाच के खाने लगी। तो मां कहने लगी, बोले बेटे मैंने तुमसे कहा था कि ले लो तो तुमने नहीं लिया और अब बड़े नाच नाच के खा रहे हो। तो बेटी ने जो जवाब दिया वह जवाब बड़ा सुनने लायक है और जीवन में उतारने लायक है। उसने कहा मां जब अंकल ने मेरे तरफ बरनी बढ़ाई तो यदि मैं अपने हाथ से चॉकलेट निकालती तो मेरे हाथ छोटे थे, मेरे हाथ में चार पांच चॉकलेट आती, लेकिन जब अंकल ने चॉकलेट निकाल के दी तो मेरी जेब में पंद्रह बीस चॉकलेट आ गई, मेरी जेब में पंद्रह बीस चॉकलेट आ गई। तो कहने का तात्पर्य है कि जब हम अपने हाथ से लेंगे, अपने हाथ से लेंगे तो कितना आएगा, जितना हमारे हाथ में आएगा। लेकिन जब प्रभु देंगे, जब गुरु देंगे तो क्या होगा, उतना हाथ में आएगा जो हमारी आवश्यकता से भी अधिक है, जो हमारी आकांक्षा से भी अधिक है। तो हमें ध्यान रखना, ये तो एक प्रसंग है, बच्ची ने तो एक बात बताई, लेकिन कितनी बड़ी सीख इस बात में। हम लोग आज यही कर रहे हैं, हम कहते हैं हे भगवान मुझे एक फ्लैट दिला दो, और भगवान की कृपा से फ्लैट मिल गया, तो क्या कभी जिंदगी में फ्लैट नहीं बदलोगे? आपको तो ये कहना चाहिए हे भगवान मुझे तो मेरे लायक रहने की व्यवस्था बना दो। वह वह देंगे जो आप सोच नहीं सकते, क्योंकि हमारी सोच कितनी है, हमारी सोच तो उतनी ही होती है जितनी हमें आवश्यकता है। और वर्तमान की आवश्यकता, हर इंसान जो चाहता है वह वर्तमान की आवश्यकता को देखता है। लेकिन मैं कहता हूं कि वर्तमान की आवश्यकता को छोड़िए, भगवान महावीर, भगवान वर्धमान की आवश्यकता में रहिए, आपके जीवन में से आवश्यकताओं का समावेश एकदम समाप्त हो जाएगा, आवश्यकताओं का समावेश खत्म हो जाएगा। आज संसार में मैं देखता हूं कि हर जगह लोग लोभ कसाय के वशभूत होकर। क्रोध है, मान है, माया है, लोभ है, लेकिन क्रोध आदमी थोड़ी देर करता है, मान आदमी महफिल में करता है, मायाचारी लोगों के साथ में करता है, लेकिन लोभ ऐसी वस्तु है जो प्रत्येक व्यक्ति अपने खाली बैठा बैठा भी लोभ लालच में लगा रहेगा। कई तो इस तरह के लोग होते हैं जिनको पता है कि जिंदगी में इस वस्तु की हम प्राप्ति नहीं कर सकते, लेकिन उसके बाद भी लोग क्या करते हैं, उस वस्तु को प्राप्त करने के लिए पीछे पीछे लगे हैं, पीछे पीछे लगे हैं। अरे भाई, इससे क्या होगा? आप अपने जीवन का कल्याण करना चाहते हो तो आपको अपने जीवन में थोड़ा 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 अपने भावों को सुधारना पड़ेगा, अपनी भावनाओं को बदलना पड़ेगा, अपने विचारों को बदलना पड़ेगा, अपनी क्रियाओं को बदलना पड़ेगा, जब जाकर आपके जीवन का कल्याण होगा। मैं अक्सर कुछ लाइन बताता हूं लोगों को, भावों में थोड़ा तो सुधार कीजिए, भावों में थोड़ा तो सुधार कीजिए, थोड़ा थोड़ा प्रभु जी का ध्यान कीजिए, थोड़ा थोड़ा प्रभु जी का ध्यान कीजिए। आप क्या बोलते हो, महाराज जी मैं तो 24 घंटे भगवान का नाम याद करता हूं। ये झूठ है, 24 घंटे तो कोई भी नहीं कर सकता है। इसलिए मैंने कहा थोड़ा थोड़ा प्रभु जी का ध्यान कीजिए। तो कहते हैं भावों में थोड़ा तो, भावों में थोड़ा तो सुधार कीजिए, थोड़ा थोड़ा प्रभु जी का ध्यान कीजिए। अब तक तो जिंदगी में संयम न पाला था, अब तक तो जिंदगी में संयम न पाला था, क्षण क्षण बीता जीवन अंत होने वाला था, क्षण क्षण बीता जीवन अंत होने वाला था। गुरु आज्ञा अब मान लीजिए, गुरु आज्ञा अब मान लीजिए, भावों में थोड़ा तो सुधार कीजिए, भावों में थोड़ा तो सुधार कीजिए, थोड़ा थोड़ा प्रभु जी का ध्यान कीजिए। कि आपके अपने भावों को सुधारो, थोड़ा सा प्रभु का ध्यान कर लीजिए। क्योंकि जिस प्रकार से सारा भोजन है, सारा भोजन है, शाही पनीर है, तरह तरह की दाल है, रोटी पराठे पूड़ी है, और नाना प्रकार के व्यंजन है, भेलपूरी है, चाट है, जो जो है सब व्यंजन है। आप मुझसे मत पूछना कि महाराज जी आपको ये सब वस्तुएं कैसे मालूम होती हैं, हम भी तो संसार में से आए हैं और संसारी लोग आते हैं रोज। तो तरह तरह की वस्तु है, सब कुछ है, मिर्ची है, अचार है, आंवला है, पता नहीं क्या क्या चीजें हैं, सब कुछ है, पूरी थाली भरी हुई है, लेकिन उन सब चीजों में नमक नहीं है। फिर बताइए क्या होगा?
सारी चीजें हैं लेकिन नमक नहीं है तो क्या होगा? खाना तो आदमी खाएगा, लेकिन जो खाने के बाद में डकार आना चाहिए थी वो नहीं आएगी। उसी प्रकार से जिंदगी में सब कुछ है, सब कुछ कर रहे हो, लेकिन प्रभु का ध्यान नहीं कर रहे हो तो जीवन का कोई मतलब नहीं है। प्रभु से यही प्रार्थना करो कि हे प्रभु, जो आपकी रजा है, जो आपकी सजा है, वही मेरी फजा है, वही मेरा फर्ज है और उसमें मुझे रहने का कल्याण करना है, तो निश्चित रूप से आपके जीवन का कल्याण हो जाएगा। लेकिन हम लोग जो प्रभु ने दिया है, जो हमें मिल रहा है, उस पर संतुष्ट नहीं हो पाते, इसलिए दुख उठाते हैं। अरे भाई, मैं हमेशा एक बात कहता हूं कि आप जब पेपर देने जाते हो, एग्जाम देने जाते हो, तो क्या आप उसमें लिख के आते हो कि इतने नंबर मुझे दे देना? आप तो पेपर दे के आ जाते हो, नंबर देने वाला आपको योग्यता के हिसाब से नंबर दे देगा। तो उसी प्रकार से आप अपनी अर्जी गुरु के चरणों में लगाएं, आप अपनी अर्जी प्रभु के चरणों में लगाएं और उसके बाद में पूछें भैया क्या चाहिए, तो बोलना भैया मैं भगवान जी गुरु जी मेरी तो अर्जी है, अब आपकी जो मर्जी हो दे देना, जो मर्जी आए आप मुझे दे देना, मैंने तो अपनी अर्जी लगा दी। तो हो सकता है कि जिस प्रकार से वो बच्ची के हाथ में दस चॉकलेट आती, लेकिन देने वाले ने बीस पच्चीस दे दी, क्योंकि आपकी अर्जी कितनी सी है, मेरे परिवार खुशी रहे, मेरा घर वाले सही रहे, मेरे रिश्तेदार सही रहे, लेकिन भगवान की तो मर्जी है कि तुम्हारा पड़ोसी भी खुश रहे। ध्यान रखना, घर वाले खुश रहे ना रहे चल जाएगा, लेकिन पड़ोसी खुश रहना बहुत जरूरी है, क्योंकि घर के अंदर क्या हो रहा कोई नहीं जानता, लेकिन घर के बाहर क्या हो रहा है ये सारी दुनिया जानती है। तो हमेशा ध्यान रखिए कि पड़ोसी को संतुष्ट करिए, क्योंकि पड़ोसी यदि आपको मिठाई भेजेगा तो आपको खाने का आनंद आएगा, और लेकिन पड़ोसी आपको क्या करेगा, गमला फेंकेगा तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो हमेशा परिवार के साथ में पड़ोसी को प्रसन्न करें, भगवान की रजा में अपनी रजा माने, भगवान की मजा में मजा माने, भगवान की रजा में सजा ना माने, तो आपके जीवन का कल्याण होगा और मोक्ष मार्ग प्रशस्त होगा।